और ब्रेक के बाद एक बार फिर से स्वागत आप सभी का बजट 2024 में। और चलिए आपको बता दें कि इस बजट में काफी कुछ खास रहा है, जहां 10 अहम बातें भी इस बजट की रही है, फिर चाहे रेल को लेकर के या फिर पांच सालों के अंदर ही दो करोड़ आवासों को लेकर के घर बनाने की जो योजना है उसे लेकर के, या यहाँ पर बात कर ली जाए जो आशा बहनें हैं उन्हें आयुष्मान योजना से जोड़ने की बात भी इस बजट में की गई है। युवाओं के लिए भी काफी कुछ खास चीजें रही हैं। हालांकि इनकम टैक्सेस को लेकर के अगर बात कर ली जाए तो टैक्सेस को लेकर के किसी तरह का कोई बदलाव नहीं आया है। आयकरदाताओं के लिए कोई यहाँ पर राहत की खबर जो है सामने नहीं आई है, क्योंकि ये अंतरिम बजट तो अंतरिम बजट में काफी परहेज के साथ सरकार इस बजट को लेकर के आई है। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन के द्वारा ये बात कही भी गई कि हमें इस जो बजट है इसमें परहेज के साथ ही हमने यहाँ पर बजट को पटल पर रखा है। कोई भी लोक लुभावनी घोषणाएं जो है इसमें नहीं कर सकते हैं और इस बात का ख्याल जो है खासतौर पर इस बजट के दौरान रखा गया है। हालांकि काफी उम्मीदें हर वर्ग को थी इस बजट से, जहां कई वर्गों की बात कर ली जाए तो बजट को लेकर के खुशियां भी हैं, लेकिन आम बजट, आम जनता यानी मिडिल क्लास को कुछ खास राहत मिलती नजर नहीं आ रही है इस बजट से। और संजय राठौर ब्यूरो चीफ हमारे साथ गुरुग्राम से हमारे साथ बने हुए हैं। संजय, बजट आ चुका है और बजट आने के बाद गुरुग्राम की जनता का क्या रिएक्शन निकलकर सामने आ रहा है, क्योंकि गुरुग्राम खुद में एक महत्वपूर्ण जगह है, क्योंकि यहाँ पर देखा जाए उद्यमियों का आवागमन ज्यादा रहता है, इंडस्ट्री बहुत ज्यादा है, तो क्या कुछ इस बजट को लेकर के रिएक्शन?
जी बिल्कुल सीमा, मैं आपको बताना चाहूँगा जिस तरीके से आज देश की वित्त मंत्री ने बजट पेश किया, क्योंकि अंतरिम बजट था और ऐसे में जो ज़्यादा उम्मीदें लोगों को नहीं थी, लेकिन उसके बावजूद भी मिडिल क्लास की बात करूं तो उनको कुछ खास इस बजट से मिला नहीं है। लेकिन अलग अलग जो मैं दस पॉइंटर की बात करूं जिसमें कि रेल के तीन कॉरिडोर बनेंगे और साथ ही साथ एक करोड़ से ज़्यादा जो पेयर है उसको इसमें लाभ मिलेगा। उसके साथ तमाम कुछ लोग मेरे साथ मौजूद है, मैं इनसे बात कर लेता हूँ। सर, काफ़ी उम्मीदें इस बजट से थी, अंतरिम बजट था, क्या कुछ खास आपको इस बजट में लगा, क्या कुछ बजट में सामने आया?
देखिए, बहुत ही संतुलित बजट पेश किया गया है, क्योंकि अंतरिम बजट था, बहुत गंभीरता से और दूरगामी परिणाम ये बजट देने वाला होगा। देखिए, बहुत से क्षेत्रों में इसमें काम किया गया है, चाहे वो पर्यटन का क्षेत्र हो, उसमें काफ़ी काम किया गया है। अभी आप बता रहे थे रेलवे कॉरिडोर अनाउंस किया गया है, तो रेलवे में बड़ा काम किया गया है। आयुष्मान भारत का दायरा बढ़ाया गया है और इसके साथ साथ हर आदमी का अपना घर हो, जो सरकार की एक मुहिम है अंत्योदय योजना, मतलब अंतिम व्यक्ति तक हर वो सुविधा पहुंचे, तो उसी कड़ी में दो करोड़ के करीब आवास आने वाले समय में हर उस आम जरूरतमंद लोगों को मिले, ऐसा प्रयास किया गया है। और एक जाति में जो देश बटा हुआ था, माननीय वित्त मंत्री जी के द्वारा भी और पहले प्रधानमंत्री जी के द्वारा भी, उसको एक तोड़ने का प्रयास किया गया है कि भाई युवा, महिला, अन्नदाता और गरीब, इस चार कैटेगरीज में इस को बांटा गया है। तो मुझे लग रहा है कि प्रभावशाली बजट है और बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो आने वाले समय में दूरगामी परिणाम देंगी। और ये इलेक्शन संबंधित बजट नहीं है, क्योंकि पहले जितने भी सरकारें पेश करती थी, आज से दस साल पहले कांग्रेस किया, वो इलेक्शन को देखते हुए बजट पेश करती थी। बहुत ही सधा हुआ, संतुलित और दूरगामी परिणाम देने वाला बजट है।
सर क्या कहेंगे, क्या उम्मीदें थी और क्या कुछ मिला इस बजट से?
सर, सबसे पहले मैं कहूँगा काफ़ी लोग शिकायत कर करते रहते हैं कि मध्यम वर्ग के लिए क्या है। एक्चुअली बजट ना, ये कोई भी बजट ना डायरेक्ट बेनिफिट एक होता है और एक होता है इनडायरेक्ट बेनिफिट। जब हमारी देश की व्यवस्था मजबूत होगी, इंफ्रा मजबूत होगा, एफडीआई इन्वेस्टमेंट हमारे देश में बढ़ रहा है, पर्यटन बढ़ रहा है और तमाम चीज़ों में इतनी सारी स्कीम्स हर वर्ग के लिए सरकार ला रही है, तो उसमें केवल एक के क्राइटेरिया पे देखना कि टैक्स के स्लैब में कोई रिलीफ नहीं मिला, ये कहीं ना कहीं बहुत लिमिटेड विचार है। तो कहीं ना कहीं से मुझे लगता है लोगों को भी समझने की ज़रूरत है टैक्स स्लैब्स और सैलरीड एम्प्लॉयड के लिए, हालांकि सब लोग चाहते हैं कि डायरेक्ट बेनिफिट मिले, बट सरकार बहुत लंबे उद्देश्य को ध्यान में रखते हुए, विकसित भारत को देखते हुए काम कर रही है। उसको देखते हुए इंफ्रा मजबूत हो रहा है, पर्यटन, एयरपोर्ट्स डबल करने की बात है, 149 एयरपोर्ट्स की प्लान है और हर तरह का बजट, तो मुझे लगता है बहुत ही लॉन्ग टर्म विजन के साथ जो ये बजट है उसकी दिशा में बढ़ता हुआ कदम है।
भाई साहब, मिडिल क्लास की बात करूं तो उसको इस बजट में कुछ खास नहीं मिला, आ, किस तरीके से देखते हैं, क्या उम्मीदें रही हैं? और क्योंकि जिस तरीके से यूथ की बात करूं तो यूथ के लिए क्या किस तरीके से इस बजट में अलग से क्राइटेरिया?
देखिए, मोदी सरकार का अगर पिछले कुछ सालों के बजट आप देखोगे तो वो ये लेकर नहीं चलता हमने अगले पाँच साल कुछ करना, वो तो लेकर चलते हैं, लेकिन वो अगले पचास साल साठ साल क्या करना ये बहुत उसके लिए अहम होता है। जहाँ तक मीडियम क्लास की बात है, भाई ने बताया जो टैक्स स्लैब की बात है, चलिए हम अपना निजी लालच देखते हैं, लेकिन सबसे अच्छा काम इस बजट में किया कि आशा वर्कर, आंगनबाड़ी वर्कर को जो आयुष्मान पाँच लाख का जो इलाज है कार्ड है, उनकी बहुत पुरानी मांग रही है, उसमें उसको शामिल कर लिया गया कि हमारी स्वास्थ्य। दूसरा, आप ओवरऑल जब देश का विकास होता है तो हमारा सबका विकास होता है। मोदी सरकार ने आपने रेल के बजट, रेल को जो बजट अलग से पैसा दिया, डिफेंस पे बजट का कुल आठ परसेंट डिफेंस पे खर्च हो रहा है, सत्ताईस लाख करोड़ रुपए इस बार इसको बढ़ाया है। चालीस हजार नए डिब्बे जो सामान्य डिब्बे हैं, जो नमो भारत जो ये रेल है इसके साथ जोड़े जाएंगे, जो आम आदमी को फायदा होगा। सबसे अहम बात यह है कि हमारे पास ना तकनीकी की जो एक हम पूरे वर्ल्ड में अगर उद्योग को बढ़ाना चाहते हैं तो तकनीकी जो लोग हैं, जो उसके प्रशिक्षक लोग हैं तकनीकी, उसको बढ़ावा देना पड़ेगा। बीच में कुछ साल हमारे देश में ऐसे है कि आईटी, जो आईटीआई है छोटे स्तर पर दसवीं बारहवीं के बाद जो आईटीआई क्लास पास होती है तकनीकी पढ़ाई, वो हमारे यहाँ बहुत डाउन हो गई थी। इस बजट में मैंने देखा कि नई आईटीआई बनाई जाएंगी, उस पर खास फोकस किया गया है। पिछले पाँच साल में डेढ़ करोड़ ऐसे युवाओं को प्रशिक्षक किया गया है।
जो अलग अलग फील्ड में तकनीकी तौर पे काम कर रहे हैं, जो देश को लाभ मिला, इकोनॉमिक बढ़ेगा, जो उद्योग बढ़ेगा तो इकोनॉमिक स्तर बढ़ेगा। आर्मी को मजबूत किया गया है, सत्ताईस लाख करोड़ इस बार अलग से पैसा इसके लिए पास किया गया है, बजट आर्मी को दिया गया है। तो मोदी जी का ये बजट जो है, ये चुनावी तो विपक्ष तो बोलेगा, लेकिन आप इस ओवरऑल बजट को देखोगे, हर मुद्दे पर पढ़ोगे तो अगले 50-60 साल विकसित भारत की तरफ ये बजट उनका एक इशारा रहता है। वो एक नए आज के नहीं देखते, आगे का देखते हैं। और मेरा मानना निजी विचार नहीं देखने चाहिए स्वार्थ, हमने हमने ओवरऑल देखना चाहिए। नेशनल हाईवे पे काम हो रहा है और हेल्थ पे और एजुकेशन पे जो काम मोदी सरकार कर रही है, मैं इसके लिए मोदी सरकार की तारीफ प्रशंसा करूंगा कि बहुत अच्छा काम कर रही है।
हाँ तो बिल्कुल जिस तरीके से इस बजट से उम्मीदें नहीं थी, लेकिन उम्मीद से बढ़कर ये बजट रहा। जिस तरीके से अब हम रेलवे की बात करें, तीन नए कॉरिडोर बनने जा रहे हैं, तो उससे कितनी गति मिलने वाली है और चालीस हजार के करीब जो वो डब्बे हैं वो नए जुड़ने वाले हैं।
देखिए, जितनी कनेक्टिविटी बढ़ेगी, चाहे वो माल ढुलाई के लिए हो चाहे आम जन के लिए हो, वो कहीं ना कहीं पूरे हिंदुस्तान पे उसका असर पड़ेगा। तो उन्होंने चाहे वो रोड कनेक्टिविटी फ्लाईओवर्स के माध्यम से, सड़कों के माध्यम से पहले भी होती रही है और इस बजट पे भी विशेष तौर पे फोकस किया है। रेलवे में पहले बहुत सुधार हुआ है, नई नई ट्रेन चलती रही हैं और इस बजट के माध्यम से भी जो अभी डब्बे बढ़ाए गए हैं और जितना बजट पेश किया गया वो काफ़ी फायदा करेगा। डिफेंस के अंदर हमारी सीमाएं सुरक्षित हो, उसके लिए भी उन्होंने काफ़ी बजट अनाउंस किया है, उससे हमें देश सुरक्षित होगा। अन्नदाताओं के लिए काफ़ी बजट के अंदर दिया गया है, तो पर्यटन के क्षेत्र में काफ़ी बजट दिया गया है। तो ये सारी चीज़ें, आयुष्मान का दायरा इतना बढ़ा दिया गया है। तो आप ये मान के चलें, ये अभी भाई साहब ने बताया विकसित भारत दो हज़ार सैंतालीस की तरफ जो एक आदरणीय प्रधानमंत्री जी का मिशन है, एक विजन है, उस तरह का बजट, उसको ले जाने वाला बजट एक बजट है।
वैसे चुनाव से पहले इस बजट को किस तरीके से देखते हैं, क्योंकि चुनावी वर्ष है, उसकी शुरुआत हो चुकी है।
चलिए ठीक है, ठीक है संजय, हमने साफ तौर पर सुना कि बजट।